देश के कुछ राज्यों में कोरोना वायरस के मामले फिर से बढ़ रहे हैं। ऐसे में प्रधानमंत्री Narendra Modi 24 नवंबर को Corona से सबसे ज्यादा प्रभावित आठ राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ बैठक करेंगे। ये बैठक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए होगी। इसके बाद दोपहर 12 बजे से बाकी बचे राज्यों के मुख्यमंत्री पीएम के साथ होने वाली इस अहम बैठक में शामिल होंगे। जानकारी के मुताबिक इस बैठक में Corona की वर्तमान स्थिति की समीक्षा और Corona Vaccine के वितरण की रणनीति पर भी चर्चा हो सकती है। प्रधानमंत्री मोदी Corona की स्थिति की समीक्षा के लिए अब तक कई बार राज्यों के साथ बैठकें कर चुके हैं। देश भर में कोरोना वायरस संक्रमण के मामले पिछले कुछ दिनों में पचास हजार के नीचे आ रहे हैं। वहीं कुछ राज्यों में मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। कुछ शहरों में तो रात का कर्फ्यू भी लगाया गया है। उधर महाराष्ट्र में दिल्ली, गुजरात, राजस्थान, गोवा आदि से आने वालों की कोविड टेस्ट रिपोर्ट नेगेटिव होनी जरूरी होगी। ऐसा न होने पर लोगों को या तो वापस जाना होगा या उन्हें अपने खर्च पर कोविड केयर सेंटर में नियमानुसार इलाज कराना होगा। महाराष्ट्र के मुख्य सचिव संजय कुमार की तरफ से ये दिशा निर्देश महाराष्ट्र में Corona की दूसरी लहर से बचाव के मद्देनजर जारी किए गए हैं। सोमवार को जारी इन दिशा निर्देशों के मुताबिक राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली, राजस्थान, गुजरात, गोवा से विमान से महाराष्ट्र के किसी भी एयरपोर्ट पर उतरने वाले यात्रियों के उतरने के समय से बहत्तर घंटे के अंदर कोविड का टेस्ट रिपोर्ट नेगेटिव होनी जरूरी होगी। दरअसल Corona के बढ़ते मामलों के बीच सभी लोगों को वैक्सीन का बेसब्री से इंतजार है। ऐसे में ये सवाल उठता है कि Covid 19 वैक्सीन सबसे पहले किसे मिलेगी। इस पर नीति आयोग ने प्राथमिक रणनीति तैयार कर ली है। नीति आयोग के सदस्य डॉक्टर वी के पाल ने बताया कि एक करोड़ हेल्थ केयर और फ्रंटलाइन वर्कर्स को शुरुआती चरण में प्राथमिकता दी जाएगी।